हेलो स्टूडेंट्स, तो eleven physics chapter motion in a plane का नेक्स्ट लेक्चर, और अभी तक हम पढ़ रहे हैं वेक्टर। ठीक है, मैंने हमने बताया कि वेक्टर को हम थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे, तो डिटेल से पढ़ रहे हैं और ये आपका वेक्टर पर नेक्स्ट वीडियो है। और इससे पहले हमने वेक्टर के बारे में बहुत सारी चीज़ों को कंप्लीट कर लिया है। वेक्टर क्या होते हैं, वेक्टर की टाइप क्या है, वेक्टर कैसे ऐड होते हैं, वेक्टर कैसे सब्ट्रैक्ट होते हैं, अगर वेक्टरों का ग्राफिकल प्रेजेंटेशन क्या होता है, एनालिटिकल प्रेजेंटेशन क्या होती है इनकी। ठीक है, दो वेक्टर के बीच में थीटा हो तो उनका एंगल कैसे निकालते हैं, ट्रायंगल लॉ क्या है, लॉ ऑफ पैरेललोग्राम क्या है, पॉलीगन लॉ क्या है। तो ये सब चीज़ हम पहले लेक्चरों में पढ़ चुके हैं। अगर आप ये वीडियो देखकर नहीं आए हैं तो आपको ये वीडियो देखकर आना पड़ेगा, तभी आगे के लेक्चर आपको समझ में आएंगे। आज हम पढ़ेंगे, इससे पहले हमने पढ़ा सब्ट्रैक्शन और एडिशन, तो अब रह जाता है हमारा मल्टीप्लिकेशन ऑफ द वेक्टर। तो आज हम पढ़ेंगे मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर। ठीक है, तो मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर यानी वेक्टरों का प्रोडक्ट कैसे करते हैं। ठीक है, तो वेक्टर का प्रोडक्ट कैसे होता है, कितने टाइप का होता है, तो ये सब चीज़ आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है, तो आओ स्टार्ट करते हैं Root of Study के साथ वेक्टर कंसेप्ट। तो हमें पढ़ना है प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर। ठीक है, product of two vectors, two लिख लेते हैं, चलो प्रोडक्ट ऑफ टू vectors. ठीक है, टू vectors के बीच का प्रोडक्ट लेते हैं। तो वेक्टरों में क्या होता है कि एक स्केलर प्रोडक्ट होता है और एक होता है dot product. Scalar product, scalar product, ठीक है, और इसी को हम बोल देते हैं Dot product. चलिए जी, होता क्या है पहले इसे पढ़ते हैं हम। तो कैसे करते हैं वेक्टर में मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, तो ये चीज़ हम पढ़ते हैं पहले। तो वेक्टरों में कंसेप्ट में क्या होता है कि अगर कोई भी वेक्टर है और वेक्टर में हम किसी रियल नंबर से मल्टीप्लाई करें, सबसे पहले कंसेप्ट पढ़ते हैं क्योंकि वेक्टर है उसमें उसमें हम किसी रियल नंबर से मल्टीप्लाई करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे आपसे बोला जाए कि भाई सपोज करो ए एक वेक्टर है जिसे हम लिख सकते हैं टू आई कैप, आपको वेक्टर का रिसोल्यूशन आई गया, आई एक्सिस, ठीक है ना, कार्टेशियन प्लेन में हमने वेक्टर को पढ़ा हुआ है। तो मैंने पहले ही बोला था कि अगर आप ये पीछे के वीडियो नहीं देख कर आएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस, इसको हम बोलते हैं आई कैप, इसको बोलते हैं जे कैप और इसको बोलते हैं के कैप। ठीक है, ये के कैप जो होता है वो इस टाइप का होता है, यानी all are perpendicular to each other. ठीक है, सभी एक दूसरे के परपेंडिकुलर एक्सिस होते हैं, एक्स वाई जेड कुछ इस टाइप के आपको ये लगेंगे। ठीक है, दैट इज एक्स वाई और फिर जेड बोल लीजिए, या एक्स वाई और ये जेड बोल लीजिए। ठीक है, तो एक्स को बोलते हैं आई एक्सिस, उसको बोलते हैं जे एक्सिस और उसको बोलते हैं हम के एक्सिस। ठीक है, तो two I cap plus three J cap plus four K cap ऐसे लिख लिया। आपसे बोला कि भाई हमें फाइंड करना है टू ए, तो इसका मतलब है हमें यहाँ टू की मल्टीप्लाई करनी है इसमें, two I three J plus four K, clear है। तो इसे कर देंगे टू टू जा four I plus six J and plus eight K, that is the product. यानी किसी भी वेक्टर में अगर हम किसी रियल नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो एक सिंपल सिंपल मल्टीप्लिकेशन होता है। क्लियर है ये चीज़? अच्छा जी, एक चीज़ और देखना है कि हमें कि अगर हम स्केलर और वेक्टर, स्केलर एंड वेक्टर इनकी मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर आपका वेक्टर में ही आएगा, याद रखना है। अगर स्केलर और वेक्टर इनकी मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर आपका वेक्टर ही आएगा, ठीक है। देखिए ये स्केलर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी, तो आंसर किसमें आ गया, वेक्टर में ही आया, ठीक है, वो सॉरी हाँ वेक्टर में आया, ठीक है। अब अगर आपके पास वेक्टर वेक्टर क्वांटिटी हो, सपोज करो भाई एक वेक्टर की दूसरे वेक्टर में मल्टीप्लाई करें तो बताइए आंसर किसमें आएगा। एक वेक्टर की अगर दूसरे वेक्टर, अगर एक स्केलर की एक वेक्टर में मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर वेक्टर आता है। दो स्केलर की मतलब एक स्केलर की एक स्केलर में मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर स्केलर आता है। क्लियर है भाई, स्केलर की स्केलर में करोगे तो आंसर किसमें आएगा, स्केलर में ही आएगा, तो आंसर स्केलर ही आता है। अब आप मुझे बताओ अगर वेक्टर वेक्टर की मल्टीप्लाई करें तो आंसर किसमें आएगा। देखिए इसका आंसर स्केलर भी आएगा और इसका आंसर वेक्टर भी आएगा। अब आप बोलोगे सर ये कैसे होगा, अरे इसमें दो आंसर कैसे आएंगे, एक स्केलर आएगा एक वेक्टर आएगा। तो हमें यहाँ समझना है कि जो वेक्टर वेक्टर की मल्टीप्लाई होती है वो दो टाइप से होती है। आगे समझ में, अभी मैथ में नहीं जाना कि मल्टीप्लाई एक ही टाइप की होती है, यहाँ वेक्टर वेक्टर में मल्टीप्लाई दो टाइप की होती है। एक होता है Dot product, क्या होता है, Dot product. Dot product हम ऐसे बोलते हैं, और एक होता है क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। अभी आप ये नई चीज़ है, लेकिन जब आप इसे पूरा पढ़ लेंगे आज इस लेक्चर को तो आपको समझ में आ जाएगा डॉट क्या होता है, क्रॉस क्या होता है। और इसको हम ऐसे बनाते हैं, ठीक है जी। अब मैथ में तो सर ये भी इनटू है और ये तो मल्टीप्लिकेशन का साइन है ही, ठीक है ना। मैथ में तो इसे भी इनटू बोलते हैं, ये भी है, लेकिन यहाँ नहीं बोलते, ठीक है। यहाँ इसको हम डॉट बोलते हैं और यहाँ इसको हम क्रॉस बोलते हैं। याद रखना दिस इज डॉट और दिस इज क्रॉस. अगर आप दो वेक्टरों का Dot product करोगे, ठीक है, दो वेक्टरों का Dot product करोगे, यानी एक वेक्टर है और उसका डॉट प्रोडक्ट करोगे किसी दूसरे वेक्टर से तो आंसर आपका स्केलर आएगा। क्लियर? और अगर एक वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट करोगे दूसरे वेक्टर से तो आंसर वेक्टर आएगा। तो पहले तो आप ये चीज़ क्लियर कीजिए कि भाई vector dot vector is equal to scalar, vector cross vector is equal to vector. यहाँ तक पहले आप क्लियर कर लीजिए, ठीक है। ये क्लियर हो गया कैसे करना है। अब हम बताएंगे कि प्रोडक्ट होते कैसे, मतलब डॉट कैसे होता है और क्रॉस कैसे होता है, ठीक है। तो अभी तो पहले हम ये समझें कि डॉट और क्रॉस, ये क्लियर हो गया आपका पहले, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए। अब डॉट प्रोडक्ट, अब आपको पता है कि ये हमें इनकी नीड क्यों पड़ी भाई, आपको ये भी तो समझना चाहिए कि भाई डॉट और क्रॉस अलग-अलग नीड क्यों पड़ी हमें, क्योंकि हमारे पास बहुत सारी क्वांटिटी ऐसी हैं, ठीक है, जो वेक्टर है उनका प्रोडक्ट स्केलर आता है, और बहुत सारी क्वांटिटी ऐसी हैं कि वेक्टर है और उनका जो प्रोडक्ट है वो वेक्टर ही आता है, ठीक है। तो इसलिए हमें इनकी अलग-अलग ज़रूरत पड़ी डॉट की और, अ, आपकी क्रॉस की, ठीक है। जैसे वर्क कैसी क्वांटिटी है बताइए, वर्क कैसी क्वांटिटी है? वर्क आपकी वेक्टर क्वांटिटी है या स्केलर क्वांटिटी है? वर्क स्केलर क्वांटिटी है। अच्छा, वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? वर्क का फॉर्मूला होता है ए फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट, यानी फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ये भी तो होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो हम इसको लिखते कैसे हैं यहाँ पर? हम लिखते हैं W is equal to F dot S. हुआ कुछ थोड़ा क्लियर आपके माइंड में? फोर्स कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी। डिस्प्लेसमेंट कैसी क्वांटिटी है? Displacement is also vector quantity. अब वेक्टर का डॉट वेक्टर के साथ, यानी दो वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट क्या बनता है? स्केलर बनता है, ठीक है। तो W is equal to F S, इसलिए जो वर्क है वो कैसी क्वांटिटी है? वो स्केलर क्वांटिटी है। क्लियर हो गया? वर्क कैसी क्वांटिटी है? स्केलर। और निकलते किससे है? दो वेक्टरों के प्रोडक्ट से निकलती है। क्लियर है? पावर एक और पढ़ी होगी आपने, power, power is equal to force into velocity, power is equal to force into velocity, ठीक है, ये भी एक फॉर्मूला है, power is equal to force into velocity. अब देखो फोर्स कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर। वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर। अब दोनों वेक्टरों का जो डॉट प्रोडक्ट होगा तो स्केलर। पावर कैसी क्वांटिटी है? स्केलर। पावर का फॉर्मूला क्या होता है? P is equal to W by T, P is equal to W by T, simple है। तो ये था आपका, अ, दो वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाता है? स्केलर। अच्छा, क्रॉस क्या होता है? एक फॉर्मूला आप पढ़ोगे, tau is equal to F cross S, और ये जो एस होता है ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है। अभी आप हाँ, 12th में पढ़ोगे ऐसे फॉर्मूलों को, ठीक है। ये टॉर्क होता है, torque is equal to force into perpendicular distance. Torque is equal to force into perpendicular distance. Torque क्या होता है? ये होता है कि जब कोई ऑब्जेक्ट ऐसा हो जो किसी मैग्नेटिक या इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हो और उस पर रोटेशन वाली फोर्स आ जाए, रोटेशन वाली फोर्स यानी वो रोटेट होने लगे, तो उस कंडीशन में रोटेशन वाली फोर्स को ही हम टॉर्क बोलते हैं, और वो डिपेंड करती है फोर्स पर और इसके परपेंडिकुलर डिस्टेंस एक्सिस पर। तो torque is equal to F cross perpendicular distance. अब देखिए फोर्स कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर, परपेंडिकुलर डिस्टेंस यानी डिस्प्लेसमेंट है, ये भी वेक्टर क्वांटिटी है, यानी ये वेक्टर और ये वेक्टर इन दोनों का क्रॉस कहलाता है टाउ, और टाउ एक खुद ही वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। तो आपको अब ये बहुत चीज़ क्लियर हो गई होगी बिल्कुल डीपली कि Dot product क्या देता है, स्केलर, और क्रॉस प्रोडक्ट क्या देता है, वेक्टर। क्लियर है ये चीज़? चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, पहले हम पढ़ते हैं Dot product, ठीक है। Dot product ऐसे डॉट लगा मिलेगा आपको, तो ये हो जाएगा आपका Dot product, ठीक है। सपोज करो कि ए एक वेक्टर है, बी एक ऐसे वेक्टर है, इन दोनों के बीच में थीटा है, ये ए वेक्टर ये बी वेक्टर। तो हम इसका अगर Dot product लिखें, Dot product समझ रहा है, Dot product लिखें तो हम लिखेंगे A dot B is equal to A mod B mod cos theta. Clear है? A mod B mod cos theta, ये इसका फॉर्मूला है। तो आप लिखेंगे A dot B is equal to A B cos theta, A dot B is equal to A B cos theta. Clear है ये चीज़? A dot B is equal to A B cos theta. Dot product में होता है आपका formula A dot B is equal to A B cos theta. आपसे अगर एंगल की बात करें कि भाई हमें एंगल निकालना है तो आप एंगल निकाल सकते हो यहाँ से, cos theta is equal to A dot B upon A mod B mod, ठीक है, ए मोड बी मोड। तो आप यहाँ से थीटा भी निकाल सकते हो और आप इन दोनों का प्रोडक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। आप देखिए जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, ऐसे ले लीजिए, ये है आपका 30 डिग्री, ये है आपकी सपोज करो 4 न्यूटन और ये है आपकी 5 न्यूटन, कोई भी ले लीजिए। आपसे पूछा इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा, ये सपोज करो ए है और ये बी है, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट, तो इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट होगा A dot B is equal to A mod B mod cos theta. तो ए मोड कितना है 4, बी मोड कितना है 5 और कॉस थीटा कितना है, कॉस हो गया आपका 30, तो इसको लिख लीजिए 4 5 या 20, कॉस 30 की वैल्यू क्या होती है, कॉस 30 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, इससे काट दीजिए 10, तो आपका आंसर आ गया टेन रूट थ्री। अब बताइए टेन रूट थ्री स्केलर है वेक्टर, टेन रूट थ्री इसकी स्केलर क्वांटिटी है, तो A dot B is equal to आया आपका टेन रूट थ्री। ठीक है जी, तो ऐसे करके हम डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं। ठीक है, दो प्रोडक्ट दे दें तो आप सिंपल सिंपल हम इनको सोल्व कर सकते हैं। अच्छा जी, अभी जो आपने फॉर्मूला पढ़ा डॉट प्रोडक्ट का, ये ए, ये बी, ये थीटा, तो हमने इनका डॉट प्रोडक्ट निकाला, तो हमने लिखा A dot B is equal to A B cos theta. Clear हो गया। तो अगर हम थीटा इज इक्वल टू, ठीक है, थीटा इज इक्वल टू जीरो रखें, सपोज करो थीटा की वैल्यू जीरो रख लें, तो कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है बताइए, कॉस जीरो की वैल्यू 1 होती है। इसका मतलब जो डॉट प्रोडक्ट है वो हो जाएगा ए बी, यानी मैक्सिमम, और कैसा होगा, पॉजिटिव। अगर आप थीटा इज इक्वल टू 180 रख दें, ठीक है, तो देखिए क्या होगा, A dot B is equal to minus A B, cos 180 की वैल्यू क्या होती है, कॉस 180 की वैल्यू माइनस वन, तो ये आपका मैक्सिमम हो जाएगा लेकिन नेगेटिव डायरेक्शन में, मैक्सिमम होगा लेकिन नेगेटिव में। आपसे बोला जाए कि भाई थीटा इज इक्वल टू 90 रख दो, तो आप देखो क्या होगा, A dot B is equal to A B cos 90, और कॉस 90 की वैल्यू 0 होती है, तो ए डॉट बी क्या हो गया, 0। ठीक है, तो एंगल आप रखकर चेक कर सकते हैं, थीटा 180 90। तो इस तरह से हम डॉट प्रोडक्ट फाइंड करते हैं। ठीक है, ये इनका रिलेशन है।
अच्छा, जो Dot product होता है आपका, देखिए इसमें ए बी, ठीक है, पूरे डाउट क्लियर कर लेते हैं क्या होता है A dot product A B, ये थीटा, ठीक है। तो अगर हम बोलें ए डॉट बी तो आप लिखेंगे A B cos theta, clear है। हम आपसे बोले बी डॉट ए, यानी बी से ए पर जाना है, ए से बी का मतलब है ए से बी जाना है, ए से बी तो थीटा है। आपसे बोले बी से ए जाना है, बी से ए ऐसे नहीं जाएँगे, बी से ए बाहर ऐसे जाओगे, ये आ गया। तो आप लिखोगे B dot A is equal to B A cos three sixty minus theta, ठीक है। Cos three minus, cos three sixty minus theta क्या होता है, cos three sixty minus theta cos theta ही होता है। तो B dot A is equal to हम लिख सकते हैं ए बी कॉस थीटा, इसका मतलब ए डॉट बी किसके इक्वल आ गया, बी डॉट ए के। ए डॉट बी किसके इक्वल आ गया, बी डॉट ए के। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है, ये क्यूमुलेटेड प्रॉपर्टी है, यानी Dot product किसको फॉलो करता है, क्यूमुलेटिव प्रॉपर्टी को फॉलो करता है, क्यूमुलेटिव, ठीक है, क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव को फॉलो करता है। A dot B equal to B dot A, clear है। ये डिस्ट्रीब्यूटिव को भी फॉलो करता है, डिस्ट्रीब्यूटिव को भी फॉलो कर लेता है, यानी डिस्ट्रीब्यूटिव की आप लिखना चाहो, आप लिखो जैसे A dot B plus C, तो आप लिख सकते हो A dot B plus B dot C, sorry, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ये इसको भी फॉलो करता है। आप कोई से भी वैल्यू रख कर देख लीजिए, ए बी प्लस सी और उसमें ए डॉट बी निकाल लीजिए और B plus C dot C निकाल लीजिए और सबको ऐड कर देंगे, ठीक है। इसको मैं प्रूव करके दिखाऊंगा अभी विद एग्जाम्पल, तो आपको समझ में आ जाएगा। अभी केवल आप समझिए कि ये इन चीज़ों को फॉलो करते हैं। चलिए जी, ये हो गया आपका। और देखिए इसमें आपसे बोला जाए कि भाई ए वेक्टर है, जिसकी वैल्यू है two i cap minus three j cap plus k cap, और एक वेक्टर है बी जिसकी वैल्यू है i plus j plus two k cap. आपसे पूछा कि भाई find A dot B find करना है हमें इनका। चलो जी, ए डॉट बी कैसे फाइंड करेंगे? एंगल तो है नहीं इसमें। अब यहाँ पर अगर एंगल होता तो हम A mod B mod cos theta लगा के वैल्यू निकाल लेते हम। अब यहाँ पर एंगल नहीं है भाई, आपको जो वो फॉर्मूला दिया है वो जब भी वैलिड है जब आप उनके आपके बीच पे एंगल हो, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू नहीं है, तो अब हमें इनका सीधा सीधा ही Dot product करना पड़ेगा। तो सीधा Dot product कैसे करेंगे हम? Two i minus three j plus k dot i plus j plus two k, ठीक है जी। अब हम यहाँ थोड़ी सी एक प्रॉपर्टी समझ लेते हैं इसकी। आपको आई जे के के बारे में बता ही दिया है मैंने। ये आ ऐसे करके, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस, इसे आई कैप बोलते हैं, इसे जे कैप और इसे हम के कैप, ठीक है। तो यहाँ जब हम प्रोडक्ट करते हैं तो हमारे पास कुछ मैथोलॉजी है, उसे हम यूज़ करते हैं। I dot I, J dot J and K dot K, ये वन होते हैं। क्लियर है? बोलते हैं वन। अब अभी देखेंगे हम ये होते क्यों हैं वन। और I dot J, J dot K and K dot I, ये आपके जीरो, ठीक है जी। अब देखिए इनको समझ लेते हैं पहले कि होते क्या हैं। देखिए पहला वेक्टर भी एक्स एक्सिस पे, दूसरा भी एक्स एक्सिस पे, तो इनका मतलब इनके बीच में एंगल जीरो आ गया सर में। फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला बताया था मैंने, देखो ये रहा, कॉस जीरो, कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है? वन, ठीक है। तो I dot I one, clear आ गया सर में। भाई कॉस जीरो, इनके बीच में एंगल क्या है? जीरो, तो इसका मतलब इन दोनों का प्रोडक्ट करोगे तो वन आएगा। अच्छा जे डॉट जे यानी ये भी जे में, ये भी जे में, यानी इन दोनों के बीच में भी एंगल जीरो, तो that is one, that is one. I J, I J देखिए, आई ऐसे जे ऐसे, एंगल कितना हो गया? नाइन्टी, कॉस नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है? जीरो। जे के, जे ऐसे के ऐसे, क्लियर। तो देखिए इनके बीच में भी नाइन्टी, तो जीरो। के आई, के आई ऐसे हो गया, इनके बीच में नाइन्टी, ठीक है। तो ये जीरो आपको समझ में आ गया होगा, आपको बस याद रखना है सेम जो होते हैं वो वन, बाकी अपोजिट वाले जाएंगे वो जीरो, क्योंकि इनके बीच में एंगल नाइन्टी होता है। चलिए जी, अब इनके मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम।
तो A dot B, two I की आई में मल्टीप्लाई करोगे तो आप लिखोगे two I dot I, two I की जे में करोगे तो two I dot J, two I की टू के में करोगे तो आप लिखोगे टू टू जा four I dot K, minus three J से कीजिए minus three J dot I minus three J dot J and minus plus minus three two जा सिक्स जे डॉट के, ठीक है जी। अच्छा, अब के से मल्टीप्लाई करते हैं, के से देखिए K dot I plus K dot J और plus two K dot K, clear. अभी देखो अब इस लॉजिक को लगा लेते हैं, I डॉट आई यानी ये वाला वन, तो ये हो गया वन टू, ये वाला जीरो, ये वाला जीरो, ये वाला भी जीरो, ये माइनस थ्री आ रहा है समझ में भाई, इनकी वैल्यू वन होती है तो ये हो गया। अगला वाला जी ये जीरो हो गया, नेक्स्ट ये भी जीरो और ये भी जीरो और फिर बचा हमारे पास टू, ठीक है। तो सिंपल सा आंसर आ गया। अब two minus three plus two that is four minus three that is one, तो ए डॉट बी आपका आ गया वन, ठीक है। अब आपको बार बार ऐसे नहीं करना है, अरे सर मैं ये तो मैंने आपको केवल समझाने के लिए बताया है, आपको ऐसे नहीं करना है। आपको समझ में आता है कि भाई I डॉट जे करेंगे तो भी जीरो, जे डॉट के करेंगे तो भी जीरो, के डॉट आई करेंगे तो भी जीरो, केवल सेम जो होंगे उन्हीं का ही आंसर बचेगा। तो इसका मतलब है कि हम आई की आई में ही कर लें, जे की जे में ही मल्टीप्लाई करें और के की के में ही मल्टीप्लाई करें, ठीक है, तो वही आंसर बचेगा, ठीक है। आपको ऐसे नहीं करना है, मैंने केवल आपको ये एक्सप्लेन किया था कि क्या कैसे ये कटा, ये कैसे जीरो हुआ, या ये जो वैल्यू है कैसे वन आई है, ठीक है। अब आप जो मल्टीप्लाई करेंगे आगे से वो कैसे करेंगे, आई की आई में, जे की जे में और के की के में, with sign, with sign, sign जरूर ध्यान रखना है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। सपोज करो ए एक वेक्टर ले लेते हैं, अब एक और कर लीजिए practice, A plus J minus K, और एक बी वेक्टर ले लेते हैं, आपसे बोले टू आई माइनस जे और प्लस के, आपसे पूछा बताओ भाई ए डॉट बी, तो आपको बता दिया ए डॉट बी। अब आप तुरंत तुरंत निकाल लीजिए, टू आई की आई में तो two I dot I that is one, simply लिख लीजिए, प्लस माइनस माइनस जे की जे में one and plus minus also minus K की के में वन, क्लियर हो गया सीधा सीधा। तो two minus one minus one that is zero.
A dot B is equal to zero. Clear हो गया। अब आप ऐसे करके निकालना है सीधा सीधा, ठीक है। वो आपको बार बार नहीं लिखना, बार बार सॉल्यूशन नहीं करना है। आपसे बोले कि भाई ए एक वेक्टर है, वो दे दिया आपको, आई कैप है प्लस जे कैप है माइनस के कैप है, और एक बी वेक्टर दे दिया सपोज करो two I minus two J, एक सी वेक्टर भी दे दिया सपोज करो आई प्लस के। आपसे पूछा कि भाई आपको निकालना है A dot B plus C. अब आ रहा है वो, अब ये होता है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ आप जो कर रहे थे, तो ये सेम, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम पहले क्या फाइंड कर लें, हम पहले बी प्लस सी निकाल लें। ऐड करना बहुत सिंपल है, ऐड तो सिंपल सिंपल होता है, टू और आई थ्री आई एंड माइनस के टू जे एंड प्लस का के। क्लियर हो गया, ये बी प्लस सी हो गया। इसके साथ ए का Dot product करना है तो हम लिखेंगे A dot B plus C is equal to A की वैल्यू लिख लीजिए I plus J minus K and dot three I minus two J plus K, ठीक है। आई की आई में करेंगे तो थ्री, जे की जे में करेंगे तो माइनस टू, और माइनस के की प्लस के में करेंगे that is minus one, three minus three that is zero, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वैल्यू रख रहे हैं तो आपको समझना है कंसेप्ट। अब आपको दे दे B minus C, A dot B minus C, अब नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप इस टाइप के कर सकते हैं इजीली, ठीक है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस आप खुद बना सकते हैं इस पर। आपको बोल दे A plus B dot C, तो ए प्लस बी आप ऐड कर लीजिए, सी से Dot product कर दीजिए, ठीक है। A minus B dot C, तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप इस टाइप के क्वेश्चंस आप इजीली सोल्व कर सकते हैं। और देखिए इसमें एंगल और निकाल लेते हैं। आपसे पूछे कि यही क्वेश्चन है सपोज करो, और इसमें एंगल फाइंड करो, फाइंड एंगल, ठीक है, फाइंड एंगल। तो एंगल के लिए मैंने आपको क्या बताया था, आपको बताया था A dot B is equal to A mod B mod cos theta, so cos theta is equal to A dot B upon A mod और B mod. A dot B इन दोनों का प्रोडक्ट लिख सकते हैं। ए डॉट बी क्या होगा, ए डॉट बी इधर निकाल लीजिए, तो ए डॉट बी हो गया I and two I that is two, minus J minus J that is minus one and K minus K that is minus one. Clear. A mod, A mod आप निकाल सकते हैं। ए मोड कैसे निकलेगा, ए मोड आपको पता है वन का स्क्वायर प्लस वन का square and plus minus one का square that is root three. B mod कैसे निकालेंगे, बी मोड देखिए कैसे निकालना है, बी को रख लीजिए टू का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, टू टू जा four plus one plus one that is root six. तो cos theta is equal to zero upon root three root six, ठीक है। तो क्या हो गया, जीरो हो गया, cos theta is equal to zero, और कॉस में जीरो किसकी वैल्यू होती है बताइए, नाइन्टी की वैल्यू होती है, ठीक है। तो थीटा इज इक्वल टू यहाँ नाइन्टी डिग्री आ गया। तो आप इस तरह से इसमें एंगल भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप एंगल इसमें निकाल सकते हैं। तो ये था आपका Dot product. चाहे तो आप एंगल निकाल लीजिए बीच में से, और चाहे आप इसको Dot product कर लीजिए, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप बना सकते हैं। कंसेप्ट हमारा यही है, ठीक है, कंसेप्ट समझना होता है, बाकी तो आप क्वेश्चन कितने भी कर लीजिए। और मैं समझता हूँ कि आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा Dot product का। आप इसको ऊपर नंबर ऑफ क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आज का हमारा Dot product, और अगले लेक्चर में लेकर आएंगे हम क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है, क्रॉस प्रोडक्ट को, क्योंकि हम दोनों को सेपरेटली पढ़ेंगे ताकि आपका कंसेप्ट वेक्टर का फुली कंप्लीट हो जाए। और इसीलिए आप चैनल के साथ जुड़े रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको आने वाली वीडियो पता चल जाए कि भाई ये वीडियो आ चुकी है और आप अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर दें वहाँ से, ठीक है। तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें Root of Physics के साथ।